देखिए, एक सब्जेक्ट जो कि हर पेपर में आपको, हर एग्ज़ाम में आपको देखने को ज़रूर मिलेगा, चाहे वो जे के एस एस बी का हो, चाहे वो जे के पी एस सी का हो, फिर चाहे वो यू यू पी एस सी हो, मतलब कोई भी एग्ज़ाम आप ले लें, उसमें एक सब्जेक्ट जो है ना वो आपको हमेशा दिखता है। और वो है कौन सा, मतलब एक सेक्शन जो पेपर में आपको दिखने को मिलती है वो कौन सी है, वो है english की। और english को मैक्सिमम जो एस्पिरेंट्स होते हैं जो आ, वो क्या करते हैं कि english को स्किप करते हैं, मतलब english की तरफ इतना ध्यान देते नहीं है, english को छोड़ते हैं और बाकी सब्जेक्ट के ऊपर वो अच्छे से अच्छे से क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। बट बहुत से स्टूडेंट्स जो हैं वो फिर मतलब बहुत कम होते हैं जो english के ऊपर जोर देते हैं, और जोर देना ही ज़रूरी है। और आज भी, आज के इस टाइम में आपको english को भी उतना ही लेना पड़ेगा जितना आप जीके को लेते हैं, जितना आप साइंस को लेते हैं, जितना आप मैथ्स को लेते हैं। तो सब सब्जेक्ट के साथ साथ आपको इस सब्जेक्ट में भी क्या करना, अपनी कमांड जो है वो बनानी है, मतलब अपने इस सब्जेक्ट को भी आपने क्या करना, बेहतर करना है। english भी देखिए, जैसा कि अभी आपको पता है जो सब इंस्पेक्टर फाइनेंस का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें हर कंपोनेंट के 20-20 मार्क्स हैं, वहीं पर english के 20 मार्क्स हैं। ओके, जितने भी आपने सिलेबस में देखे होंगे तो सभी में 20-20 मार्क्स जो है वो रखे हुए, ठीक है ना। कम से कम आपको देखना 20 मार्क्स की english मिलेगी मिलेगी। तो english को आपने क्या करना है, आपने इसको इसमें बेहतर करना है आपने। तो बेहतर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपकी जो देखिए english के लिए आपकी आपको सबसे ज़रूरी जो है वो vocab है। रूल्स वगैरह तो आपको करने ही करने हैं, रूल्स तो आपको करने ही करने हैं, लेकिन रूल्स भी आप तब अप्लाई करेंगे जब आपको सेंटेंस मालूम होगा कि हाँ ये सेंटेंस प्रेजेंट का है, पास्ट का है, फ्यूचर है, मतलब किसी भी में आ रहा है, वो आप मालूम करेंगे। वो आप सेंटेंस को तब मालूम करें जब आपको सेंटेंस समझ आएगा। जब सेंटेंस समझ ही नहीं आएगा तब आप उसको ना प्रेजेंट में बना सकते हैं, ना पास्ट में, ना फ्यूचर में। वो समझ कब आएगा, जब आपकी vocab जो है, मतलब जो words जो word meaning है वो जब आपके अच्छे हो जाएंगे, वो जब आपका अच्छा होगा तभी आप क्या करेंगे, वहाँ पर रूल्स भी लगा पाएंगे। तो इसलिए आपने क्या करना है, उन सबको सीखने के साथ साथ आपने ज़्यादा जोर देना है किसके ऊपर, vocab के ऊपर, मतलब word meaning के ऊपर। ओके, तो देखिए आज की वीडियो जो हमारी वो word meaning वो मतलब vocab के ऊपर रहने वाली है, और ये हफ्ते में आपको दो तीन बार देखने को मिलेगी। ये जितने भी word meaning है ये आपको मैं बताऊं यहाँ पर कि जो word meaning है, आप ऐसा नहीं कि आप dictionary उठाएंगे तो सारे word meaning याद करेंगे, ऐसा नहीं है। vocab ऐसे नहीं याद करनी है आपने। ये जो न्यूज़पेपर हैं आपने उनको पढ़ना है, ठीक है। कोई भी एक न्यूज़पेपर ले लें आप अच्छे से, तो उसको आप अच्छे से पढ़ें और उसमें जो vocab है उसको अच्छे से रीड करें और याद करें। ये जो vocab मैंने ली है, अभी मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि ये मैंने ली कहाँ से है और ये कहाँ किया। देखिए इस vocab की बात करें तो ये बिल्कुल लेटेस्ट है। ओके, लेटेस्ट मतलब जो पिछले दिनों में जो भी यहाँ पर इसमें चलिए मैं सीधा आपको बता दूं कि पेपर जो है वो the Hindu the Hindu paper जो है उससे ये सारी vocabulary ली गई है। ओके, उसी से इकट्ठी की गई है और उसी से आपको ये देखने को मिल रही है। तो कोई भी एक अच्छे से न्यूज़पेपर पकड़ें आप और उसको अच्छे से क्या करें, रीड करें और जो word meaning है उनको अपने तैयार करना है, याद करना है। एक हज़ार, दो हज़ार नहीं बल्कि आपको दस बीस हज़ार के करीब की word meaning जो है याद करना है। Vocab आपको इतनी याद होनी चाहिए तभी आप जो है I think जो ग्रामर इंग्लिश जो है वो अच्छे से आप आ, सीख पाएंगे। ओके, चलिए अब हम सीधा यहाँ पर अपनी इस वीडियो को वीडियो को ऊपर चलते हैं और इसको शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए अगर बात करें तो हमारे पास जो vocab है लगभग पचास के करीब करीब हमारे पास ये वर्ड वर्ड्स और मीनिंग है उनके। आ, ये सारे हमने क्या करना है अब इसमें रिमेंबर करना है। देखिए सबसे पहले हमारे पास डिस्कोर्स, जो सबसे पहला वर्ड हमारे पास डिस्कोर्स। डिस्कोर्स का मतलब होता है गुफ्तगू करना, बातचीत करना, ये आपको रिमेंबर करना। डिस्कोर्स मीन्स गुफ्तगू करना, बातचीत करना। नेक्स्ट है इनकार्सिरेटेड। इनकार्सिरेटेड का मतलब होता है कैद। इनकार्सिरेटेड का मतलब होता है कैद। ओके, चलिए नेक्स्ट पेसिमिस्टिक। पेसिमिस्टिक का मतलब होता है मायूसी पसंद। मायूसी पसंद, कुछ लोग जो हैं मायूस रहना पसंद करते हैं, है ना, पसंद करते हैं, क्या पसंद करते हैं, पेसिमिस्टिक, मायूसी पसंद। लेकिन मायूस एक्चुअली अगर इससे थोड़ा हट कर हम बात करें तो मायूस कभी होना नहीं चाहिए। मायूसी होना, मायूस होना क्या है, गुनाह है। ओके, चलिए एडामेंट। एडामेंट का मतलब है अटल। एडामेंट मीन्स अटल। नेक्स्ट है एग्जैजरेटेड। एग्जैजरेटेड का मतलब हुआ मुबालगा आमेज़। कुछ वर्ड आपको थोड़े डिफी इसमें थोड़े परेशान करेंगे, लेकिन मैं वो परेशान करने के लिए उसको और भी एलेबोरेट नहीं कर रहा हूँ। कि एलेबोरेट इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि आप उसको जाके सर्च करेंगे, फिर उसको मालूम करने की कोशिश करेंगे कि हाँ इसका मतलब ये होता है, इसलिए मैं उन चीज़ को एलेबोरेट नहीं कर रहा हूँ। ओके, कुछ कुछ को। अब नेक्स्ट है डिसेंट। डिसेंट का मतलब होगा इख्तलाफ, अगेंस्ट। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है ओपेसिटी। ओपेसिटी का धुंधलापन, धुंधलापन मतलब साफ ना दिखाई देना। ओके, धुंधलापन। क्रिटिक, क्रिटिक का मतलब होता है तनकीद, क्रिटिक, क्रिटिसाइज, तनकीद। ओके, सक्किंट, सक्किंट का मतलब होता है मुख्तसर, शॉर्ट। लूमिंग, लूमिंग मीन्स अरूज पर, अरूज, ऊपर। हम्म? चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है परस्यूट। परस्यूट का मतलब होता है हसूल। हसूल का मतलब हो गया सर्च करना, किसी चीज़ की जुस्तजू करना। ओके, परस्यूट। नेक्स्ट है परसिस्टेंट। परसिस्टेंट का मतलब होता है मुसलसल, कंटिन्यूसली। ओके, कंटिन्यू। नेक्स्ट है एक्सटेंसो। एक्सटेंसो का मतलब होता है मुकम्मल, डिटेल। ओके, चलिए ये आपने रिमेंबर करने सारे।
एक वर्ड आपके लिए रखा है ये ये है स्पीयर हेडेड, इसको आपके लिए रखा है। चलिए नेक्स्ट देखिए डिस्पैरिटी। डिस्पैरिटी का मतलब होता है फ़र्क, मतलब डिफरेंस। ओके, डिसवेडिंग, डिसवेडिंग का मतलब होता है हौसला शिकनी, हौसला कम होना। ओके, डिसवेडिंग। नेक्स्ट है एग्जासरबेट। एग्जासरबेट का मतलब होता है बढ़ाना, एग्जासरबेट का मतलब होता है बढ़ाना, इंक्रीज करना। ट्राइवलाइजिंग, ट्राइवलाइजिंग का मतलब होता है मामूली, मामूली। नेक्स्ट है डेबिलिटेटिंग। डेबिलिटेटिंग का मतलब होता है कमज़ोर करने वाला, डेबिलिटेटिंग मीन्स कमज़ोर करने वाला। अनफैथमेबल, नाकाबिल तसव्वुर, नाकाबिल तसव्वुर, अनफैथमेबल। डेबिलिटेटिंग कमज़ोर करने वाला। देखिए ये word meaning जो मैं जो vocab आपके साथ लाया हूँ, the Hindu Newspaper से लाया हूँ, और इस सारी को आपने देखना है, रिमेंबर करना है। हर हफ्ते में आपको इतने वर्ड्स, मतलब पचास से सौ के करीब करीब आपको वर्ड्स देखने को मिलेंगे। तो एक महीने में लगभग आपको आ, अगर आप माने तो चार सौ से लेकर पाँच सौ के करीब करीब आपको vocab जो है मैं रिमेंबर करवा दूंगा। ओके, अगर पाँच सौ एक में है तो इसमें तीन चार हज़ार जो है, चार हज़ार के करीब करीब आप माने कि सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर आपको ये कंप्लीट हो, हो जाएगी। तो ज़्यादा वीडियोस होंगे नहीं, कम होंगी, लेकिन आपको ये कंप्लीट देखनी है। ओके, चलिए अब हम यहीं से ऊपर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट है हमारे पास एंटीसीडेंट। Word meaning अगर आप ऐसे vocab याद करेंगे तो वो ख़त्म ही नहीं होने वाली है। ओके, लेकिन हम वही लेंगे। देखिए जैसे पेपर आता है, पेपर में वो आ, जो इसमें कोई भी आपको वहाँ पर स्टेटमेंट उठा देंगे न्यूज़पेपर की, ठीक है ना, तो वो उठा के आपको दे देंगे करने के लिए, तो वो लेटेस्ट न्यूज़पेपर ही होता है। ऐसा नहीं है कोई आज के दो हज़ार जो दो हज़ार एक का या दो हज़ार का पेपर उठा के आपको देंगे, ऐसा नहीं होता है। जो भी चल रहा है वही लेटेस्ट वाला आपको पेपर से कई सेक्शन उठा के दे देंगे, वहीं से आपको क्या करना है, क्वेश्चन वगैरह इसमें कॉम्प्रीहेंशन देते हैं ना, वो निकालने के लिए, तो वहीं से आपको निकालना है। इसीलिए आपने क्या करना है, जो लेटेस्ट जो न्यूज़पेपर आते हैं आपने क्या करना है, उनको पढ़ते रहना है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए एंटीसीडेंट। एंटीसीडेंट का मतलब होता है साबिका। ओके, आ, मतलब रह चुका। एब्रिज्ड, एब्रिज्ड का मतलब होता है मुख्तसर, शॉर्ट, एब्रिज्ड। व्हील, व्हील का मतलब होता है नकाब, पर्दा। ओके, बुरका जैसे होता है ना। ब्लो, ब्लो का मतलब होता है दचका, फूंक मारना। नेक्स्ट है फ्लॉट, फ्लॉटेड मीन ताना दिया, ताना देना। ओके, फ्लॉटेड ताना दिया, फ्लॉट मीन्स ताना। नेक्स्ट बियोड, बियोड का मतलब होता है खुश हुआ, खुश होना। ओके, रिडेम्पशन, रिडेम्पशन मीन्स रिहाई। रिम्यूनरेटेड, जैसे रिम्यूनरेशन होता है मुआवजा, मुआवजा जो होता है रिम्यूनरेटेड उसको कहते हैं। प्रॉम्प्टली, प्रॉम्प्टली का मतलब हो गया फौरी तौर पर, जल्दी। ओके, फ्रेजिल, फ्रेजिल का मतलब होता है ख़राब। ओके, फ्रेजिल मीन्स ख़राब। इग्रीजियस, इग्रीजियस मीन्स ज़बरदस्त, आला, बेहतरीन, इग्रीजियस। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, हम ऊपर चलेंगे, आप उल्टा ही चलेंगे। ओके, बट ये word meaning आपको जितने भी हैं सारे याद करने हैं, ये चीज़ ध्यान में रहे। इपोनिमियस, इपोनिमियस मतलब नामी, इपोनिमियस मतलब इपोनिमियस मीन्स नामी। ओके, जैसे किसी आ, कोई ऐसी जगह हो, मतलब किसी नाम, किसी कोई जगह है जो किसी शख्स के नाम पर पड़ी है, तो वो एक इसमें कैसा एक नामी शख्स था, एक ख़ास एक मशहूर शख्स था, उसके नाम पर वो चीज़ पड़ी है, तो वो क्या हो गया, इपोनिमियस। ओके, नेक्स्ट है इंसर्जेंट। इंसर्जेंट का मतलब होता है क्या, बागी। बागी मतलब बगावत करने वाला, जिसको एक और वर्ड भी बोल सकते हैं आप, रेबल। ओके, रेबल जो होता है किसको बोलते हैं उसको, इंसर्जेंट। जैसे मणिपुर में आपने देखा होगा, ये वर्ड भी वहीं से लिया हुआ। मणिपुर में हुआ किसके बीच में, आर्म्ड फोर्सेस और वो जो आ, इसमें मतलब जो वही जो थे इसमें कौन इंसर्जेंट, जो वहाँ से अटैक कर रहे थे दूसरे लोग, ठीक है ना, तो वो कौन से थे, इंसर्जेंट थे। ओके, वो रेबल थे। चलिए कोर्सिव, कोर्सिव का मतलब हो गया ज़बरदस्ती, कोर्सिव का मतलब हो गया ज़बरदस्ती। नेक्स्ट है ट्रेंचेस। ट्रेंचेस का मतलब होता है खंदकें। खंदकें अगर बात करें, देखिए जिस तरह से आर्मी क्या करती है, आर्मी या डिफेंस कोई भी किसी मुल्क की ले लें तो ज़मीन के अंदर क्या करती है, खड्डे खोदती हैं। ओके, बॉर्डर के ऊपर आप ले लें तो खड्डे खोदती हैं वो, ताकि वो छुप कर क्या कर सकें, इसमें इसमें आप डिफेंस कर सकें या फिर उसमें छुप कर क्या करते हैं वहाँ पर वो वहाँ से भी फायर वगैरह कर सकें। ओके, हाँ चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है बस्टेड। बस्टेड का मतलब होता है फंस गया, फंस गया, फंस जाना, बस्टेड का बस्टेड होता है। ओके चलिए नेक्स्ट, एक सेकेंड, ये आप वर्ड पढ़ें पहले, ये क्या है, सिग्नेज, नहीं सिग्नेज नहीं है, ये है साइन एज, सीनेज। पढ़ने में क्या है, सीनेज। ओके, इसका मतलब है निशान, साइन का मतलब भी क्या होता है, निशान। ओके, रिजॉर्टेड, रिजॉर्ट का मतलब क्या होता है, सहारा लेना, आरामदेह। ओके, सहारा लिया। परटर्ब्ड, परटर्ब्ड का मतलब होता है परेशान, परटर्ब्ड मीन्स परेशान। ओके चलिए रिसिंडेड, रिसिंडेड मीन्स मनसूख करना, ख़त्म करना, रिसिंडेड। कॉजिंग, कॉजिंग का मतलब होता है आरामदेह, आरामदेह कॉजिंग। ओके, मैसेकेयर, मैसेकेयर होता है कत्ल आम। देखिए लार्ज स्केल पर लोगों का क्या होना, कत्ल होना, लार्ज स्केल पर लोगों को मारना, उसको क्या कहते हैं, मैसेकेयर कहते हैं। ओके चलिए, और यही है सबसे लास्ट अंडरमाइन। अंडरमाइन का मतलब होता है कमज़ोर, अंडरमाइन का मतलब क्या होता है, कमज़ोर। ओके, कमज़ोर होता है अंडरमाइन। तो ये सारे वर्ड जो हैं, ये इन वर्ड्स और इनके मीनिंग आपको क्या करना है, अच्छे से क्या करना है, रिमेंबर करना है, याद करना है, बार बार देखना है इसको और रिमेंबर करना है। और ऐसे ही वर्ड और मीनिंग जो आपके लिए, मतलब ऐसी जो वोकैब है आपके लिए मैं लाता रहूँगा। जितने भी जे के एस एस बी के एग्ज़ाम हैं उन सब के लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। ओके, तो इन word meaning को आपने क्या करना है, आपका अपनी नोटबुक पर लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप यहीं पर क्या करें, इसको आ, देखें इसको और याद करें इसको। ओके, ये इसमें और फिर न्यूज़पेपर की आप आदत डालें, कोई भी एक न्यूज़पेपर ले लें, और ख़ासकर अगर आप एक ही न्यूज़पेपर पकड़ लें अच्छे से, बहुत सारे हैं, जैसे मैं द हिंदू की बात करता हूँ, ओके, हिंदुस्तान टाइम्स है, इसको भी पढ़ सकते हैं आप, इकोनॉमिक टाइम्स है, बिजनेस स्टैंडर्ड है, बिजनेस स्टैंडर्ड है, टाइम्स ऑफ इंडिया है, ओके, और बहुत सारे ऐसे न्यूज़पेपर हैं, मतलब ये जो ख़ास हैं तो इनको आप किसी को भी आप ले सकते हैं, बट मैंने जो आपके लिए वोकैब ली है वो सिर्फ कहाँ कहाँ से ली है, द हिंदू से ली है। ओके, कोई भी एक पढ़ो, अच्छे से पढ़ो उसको। ओके, और चलिए अब हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लाएंगे, लेकिन वो इसमें है, इसकी जियोग्राफी के ऊपर है। ओके, मतलब रिवर्स और लेक्स जो हैं इंडिया के उनके ऊपर है, और उसके साथ फिर लाएंगे आपके लिए किसके, जम्मू कश्मीर के जो रिवर्स हैं उनके ऊपर। ओके, तो फिलहाल हमारे पास तो यही थी आपके लिए एक छोटी सी वीडियो। वीडियो को कैसी लगी है कमेंट में ज़रूर बताएं, अगर अच्छी लगी तो लाइक भी ज़रूर कर दें, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए, रखिएगा अपना ख्याल, टेक केयर, गुड बाय।